प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन। मैं हूं mahesh kumar vaid और आप देख रहे हैं NJP HARYANA। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हरियाणा के वरिष्ठ भाजपा नेता प्रोफेसर ram bilas sharma की महेंद्रगढ़ विधानसभा चुनाव में भूमिका की, भाजपा के वरिष्ठ कार्यकर्ता kanwar singh yadav की उस जीत की जिसने तमाम अति उत्साही कांग्रेसियों व भाजपा वालों को चौंकाया है। वन वे ट्रैफिक के कारण राजनीति के खिलाड़ी कहलाने वाले rao dan singh जैसे कांग्रेस के नेता की हार की भी बात करेंगे। महेंद्रगढ़ में सबसे अधिक चर्चा प्रोफेसर ram bilas sharma की भूमिका की हो रही है, इसलिए इस पर भी खुलकर बात करेंगे। क्या टिकट कटने के बाद दादा रामविलास ने अपनी ही पार्टी के उम्मीदवार kanwar singh yadav का विरोध किया? क्या दान सिंह की मदद की गई? इसका जवाब देने से पहले हम आपको दो वीडियो दिखाना चाहेंगे। एक वीडियो kanwar singh yadav की चुनाव जीतने के कुछ समय बाद की है, जबकि दूसरी प्रोफेसर ram bilas sharma की ऐसी वीडियो है जिसमें वह मोदी की तारीफ में कसीदे गाड़ते हुए महेंद्रगढ़ के नवनिर्वाचित विधायक kanwar singh yadav को जीत की बधाई देते हुए उन्हें ज्ञान भी दे रहे हैं, कामों की प्राथमिकता भी बता रहे हैं। एक वीडियो ऐसी भी थी जिसमें दान सिंह के आवास पर प्रोफेसर ram bilas sharma की जय जयकार हो रही है, उनका गुणगान हो रहा है, लेकिन वह वीडियो हमको उपलब्ध नहीं हो पाई। लेकिन हमने यह बात आपको बता दी है कि दान सिंह के आवास पर चुनाव के बाद रामविलास जिंदाबाद के नारे लगे थे। आइए पहले kanwar singh की और प्रोफेसर ram bilas sharma की वीडियो सुनते हैं।
रामविलास जी नाराज थे, ना खुश है ना खुश रहेगा। उन्होंने जितनी मालिक बगावत करनी थी खूब करी और इन कार्यकर्ताओं के कारण मैं जीता हूँ। जिस आदमी के 30 साल तक लगातार खून पसीना बहाया, लोगों ने गांव मेरे को क्या क्या कहा, उन बातों को भी नहीं देखा। 3 बार लगातार हारने के बाद में दुनिया छोड़ के चली गई, मैंने नहीं छोड़ा मैं। लेकिन मुझे कहने में कोई शक नहीं है, जितनी कुराफात, जितनी चुनाव को डिबेट करने की जो कोशिश की, उसको मैं कभी बोल नहीं सकता। इतना सीनियर पार्टी का कहा, ये झंडा और ये डंडा मैंने बदला नहीं, ये झंडा शरीर के लिपट के जाएगा। कहाँ है वो बात? कहने की बात कुछ है, करने की बात कुछ है। ऐसे लोगों से पार्टी को भी सबक लेना चाहिए और कार्यकर्ताओं को भी लेना चाहिए। कार्यकर्ता व्यक्ति के पीछे नहीं है, पार्टी के पीछे है।
हरियाणा की महान जनता जनार्दन को बारंबार प्रणाम करता हूं। भारत के यशस्वी बहादुर प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी के ऊपर हरियाणा की 36 बिरादरी ने भरोसा किया। भारत के बहादुर प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी के ऊपर हाड़ी पाड़ी गांव गरीब किसान जवान सबने तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई। हरियाणा की जनता जनार्दन को बारंबार प्रणाम करता हूं और भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी को बारंबार अभिनंदन करते हैं। और महेंद्रगढ़ जो भारतीय जनता पार्टी की छावनी है, जिसने नौवीं बार कमल के फूल को जिताया, kanwar singh yadav विधायक हुए, बहुत बहुत बधाई है। और ये देवता समान भाई बहनों को, इन कार्यकर्ताओं को प्रणाम करता हूं और कंवर सिंह से निवेदन करता हूं कि इन कार्यकर्ताओं का मान सम्मान बना के रखें। और 2019 में जो परियोजनाएं अधूरी हैं, चाहे माधोगढ़ का किला है, चाहे दोहान नदी है, चाहे निम्बेड़ा माइनर है, चाहे आईएमटी खुडाना है, जितनी जल प्रदाय योजनाएं हैं उनको आप पूरी ताकत से पूरा कराएंगे। हम आपके साथ खड़े मिलेंगे। आपको बहुत बहुत बधाई, प्रणाम।
दोस्तों, दोनों वीडियो सुनने के बाद आप बहुत कुछ समझ गए होंगे। ये वीडियो बहुत कुछ कह रहे हैं, हमें अधिक कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। कल तक हम यही कह रहे थे कि दादा श्री अपनी पार्टी से बगावत नहीं कर सकते। हो सकता है उन्होंने कांग्रेस के लिए वोट नहीं मांगे हों, लेकिन यह तो सच है ही कि उन्होंने कंवर सिंह के लिए पसीना नहीं बहाया। अगर प्रोफेसर रामविलास इसी तरह की वीडियो कुछ पहले जारी कर देते तो यह जीत ही बड़ी नहीं होती, बल्कि दादा का राजनीतिक कद भी बड़ा होता। जीवन भर भाजपा के प्रति समर्पित सिपाही की भूमिका में रहे रामविलास ने अपनी संदिग्ध भूमिका से भाजपा के भीतर बहुत कुछ खो दिया है। इसके जख्म शायद वर्षों तक हरे रहेंगे। रामविलास को इस जख्म का दर्द महसूस होता रहेगा। यह दर्द उन्हें विचलित करेगा, बेचैन करेगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक नज़र महेंद्रगढ़ विधानसभा के परिणाम पर फिर से डाल लेते हैं। यहाँ भारतीय जनता पार्टी के कंवर सिंह को तिरसठ हज़ार छत्तीस, कांग्रेस के rao dan singh को साठ हज़ार तीन सौ अठासी व निर्दलीय संदीप सिंह को बीस हज़ार आठ सौ चौंतीस वोट मिले हैं। इनेलो के सुरेंद्र सिंह कौशिक को मात्र तीन हज़ार नौ सौ तैंतीस और आम आदमी पार्टी के मनीष यादव को मात्र सत्रह सौ चालीस वोट मिले हैं। शेष निर्दलीय इससे भी नीचे निपट लिए। ram bilas sharma की ये बात सही है कि महेंद्रगढ़ भाजपा की उपजाऊ भूमि रही है, लेकिन उपजाऊ भी तब तक है जब तक कि जातिगत समीकरण सधते रहे हों। हमारा मानना है कि यहाँ के लोगों को इस बार बहुकोणीय मुकाबले में दान सिंह को हराने के लिए केवल एक यादव उम्मीदवार का इंतजार था। वैसे एक बात भाजपा वालों को भी कभी नहीं भूलनी चाहिए, अगर सर्वजातीय राजनीति का दावा करने वाले यहाँ के निर्दलीय उम्मीदवार संदीप सिंह कुछ जाट वोटों में सेंध नहीं लगाते तो दान सिंह की बड़े अंतर की जीत हो सकती थी और भाजपा हाथ मलती रह जाती। उस सूरत में रामविलास की नाराजगी का असर दिख सकता था, मगर कंवर सिंह की विनम्र छवि, उनका तामझाम से दूर रहकर किया गया जनसंपर्क, पार्टी के प्रति उनकी निष्ठा और किसी तरह की नकारात्मकता उनके खिलाफ नहीं होना, उनकी मिलनसारिता भाजपा के लिए फायदे का सौदा रही।
दान सिंह के खिलाफ जो बड़ा फैक्टर काम कर रहा था वह था ईडी की कार्रवाई, प्रवर्तन निदेशालय की कार्रवाई। परेशान दान सिंह मैनेजमेंट पर अधिक ध्यान नहीं दे पाए। उनका वोट बैंक एक मुकाम पर जाकर रुक गया। कुछ माह पूर्व हुए लोकसभा चुनाव में इसकी झलक नजर भी आ गई थी, लेकिन दान सिंह हालात नहीं संभाल पाए। उनके सामने जो चेहरा भाजपा ने दिया वह बेदाग था। हो सकता है आने वाले समय में ईडी की कार्रवाई से दान सिंह को भी क्लीन चिट मिल जाए, लेकिन एक बात दान सिंह को भी समझनी होगी कि यहाँ का यादव bhupender singh hooda से अधिक भाजपा से प्यार करने लग गया है। बिना खर्ची और पर्ची की नौकरी का जादू लोगों के सिर चढ़कर बोल रहा है। कांग्रेस बुलंद आवाज में मेरिट पर नौकरी देने का वादा नहीं कर पाई। हार का एक बड़ा कारण यह भी रहा है। कांग्रेस के चार उम्मीदवारों ने ऐसे ऐसे बयान दिए जो ये कह रहे थे कि हुड्डा सरकार, माफ करना कांग्रेस सरकार नहीं कहा, हुड्डा सरकार आते ही नौकरियों का कोटा फिक्स हो जाएगा। युवा ऐसा चाहते नहीं थे, इसी कारण भाजपा की जीत हुई और कांग्रेस की हार। मतदाताओं ने सज्जन संदीप सिंह को इसलिए आउट ऑफ रेस कर दिया क्योंकि उनको वोट देकर दान सिंह का रास्ता क्लियर करना नहीं चाहते थे। भाजपा की जीत में कई अन्य कारण भी रहे। भाजपा का कुशल प्रबंधन भी रहा, मामन सिंह जैसे कांग्रेसी नेताओं की वीडियो वायरल करना भी रहा, एक दलित नेत्री को जाट बना करके जाति सूचक शब्द कहलवाना भी भाजपा के पक्ष में गया। लेकिन राजनीति में कई बार घटिया स्तर की वीडियो भी वायरल की जाती है। कांग्रेस को भी तो इसका उपाय खोजना चाहिए था, कांग्रेस ऐसा नहीं कर पाई, इसलिए भाजपा जीत गई और कांग्रेस हार गई। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जाकर बताइएगा ज़रूर। नमस्कार।